आप सभी दोस्तों का आज फिर एक बार स्वागत है। और दोस्तों, जिस जैसे ही दसवीं क्लास के बच्चों को राहत भरी खबर मिली कि दसवीं की परीक्षा अब नहीं होगी, उसके बाद से ही बारहवीं के जो विद्यार्थी हैं बहुत ज़्यादा परेशान हैं। बार बार पूछ रहे हैं कि दसवीं की तरह परीक्षा रद्द तो नहीं हो जाएगी। तो ट्वेल्थ क्लास वाले स्टूडेंट बहुत ज़्यादा वर्तमान स्थिति में बहुत ज़्यादा परेशान हैं, बार बार पूछ रहे हैं वो। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि हेल्पलाइन में चार माह में इकसठ हज़ार पाँच सौ कॉल आए, रोज़ छः सौ से सात सौ फ़ोन। देखिए दोस्तों, जो मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा जो फ्री टोल फ्री नंबर जो दिए गए थे टेंथ और ट्वेल्थ क्लास को लेकर कि यदि आपको किसी भी प्रकार की कोई समस्या है तो आप इस नंबर पर कॉल करके पूछ सकते हैं। तो दोस्तों उस नंबर पर रोज़ कितने कॉल आ रहे हैं आप? 600 से 700 फ़ोन रोज़ उस नंबर पर लगाए जा रहे हैं। ट्वेल्थ वाले बच्चे बहुत ज़्यादा परेशान हैं वर्तमान स्थिति में। तो ये महत्वपूर्ण अपडेट थी आज की, और भी देख लेते हैं हम इसमें यदि होगी तो। और दोस्तों देखिएगा यहाँ पर हाई स्कूल मतलब कक्षा दसवीं के जो विद्यार्थी हैं और उनकी परीक्षा को कोरोना काल को ध्यान में रखते हुए रद्द कर दिया गया है। अब उनके लिए एक समस्या बनी हुई है दोस्तों कि जो भी उनकी फीस थी उसके बारे में बहुत ज़्यादा न्यूज़ निकल कर आ रही है। दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर हाई स्कूल छात्रों की प्रायोगिक परीक्षा कराने के लिए दी राशि मंडल वापस लेगा। यहाँ पर देख सकते हैं कोरोना के कारण जनरल प्रमोशन पा चुके छात्रों की नहीं हुई है प्रायोगिक परीक्षाएँ। तो ये महत्वपूर्ण अपडेट है दोस्तों आज की। और यहाँ पर देख सकते हैं कोरोना काल में हुए अनाथ चौबीस की उम्र तक पेंशन। मतलब दोस्तों जो बच्चे कोरोना काल में अनाथ हो चुके हैं, जब तक वो चौबीस साल के होंगे वहाँ तक उनको पेंशन मिलेगी। ये महत्वपूर्ण खबर थी दोस्तों 22 तारीख की सारी ही जो मैं आपको बता रहा हूँ आज के इस वीडियो में। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा दोस्तों, अपने सभी फ्रेंड्स को शेयर कीजिएगा। साथ ही चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, घंटे के बटन को ऑल पर कीजिएगा, जिससे जब भी नया वीडियो आएगा उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। साथ ही दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर, हमारा दूसरा चैनल भी है, यदि उसे सब्सक्राइब करना चाहते हैं तो लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी। ओके, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। ये हमारी आज की मुख्य खबरें थी जो हमारे द्वारा आपको बता दी गई है।
देख सकते हैं आप, ये सारी ही खबरें हमारे द्वारा आपको बता दी गई है इसमें। ठीक है, ये तो हमने ऊपर ही देख ली है। यहाँ पर तो कॉलेज से संबंधित है। चलिए ठीक है दोस्तों, ये हो चुका है। एनसीईआरटी की पहली कक्षा की, देखिए दोस्तों यहाँ पर एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है कि एनसीईआरटी की किताब है दोस्तों पहली कक्षा की, फर्स्ट क्लास की किताब में छोकरी शब्द पर आपत्ति हटाने की मांग। दोस्तों एनसीईआरटी ने कहा है कि 2005 से पाठ्यक्रम में ये कविता, तो ये दोस्तों एक छोकरी शब्द का यहाँ पर प्रयोग कर दिया गया है इस किताब में, तो उस पर एनसीईआरटी ने आपत्ति जताते हुए कहा है कि ये शब्द को हटाया जाए। ओके, बेहुदा शब्द है ऐसा कहा गया है। तो ये महत्वपूर्ण अपडेट थी दोस्तों जो आपको बता दिया गया। धन्यवाद आप सभी का।